दोस्तों, यदि आपका एज 18 साल से कम है और आप चाहते हैं अपना pan card बनाना, तो कैसे आप अपना pan card बना सकते हैं, जिसकी पूरी जानकारी इस video में लाइव दिखाई जाएगी। आपको बता दें, जिनका उम्र भी 18 साल से कम होता है उन्हें Minor Pan Card के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना होता है। Minor Pan Card बनाने की प्रक्रिया थोड़ा सा अलग होता है, इसमें थोड़ा सा अलग प्रक्रिया अपनाई जाती है, जिसकी सारी जानकारी आपको हम इस video में बताएंगे। अगर इस प्रक्रिया को अगर आप नहीं अपनाते हैं तो आपका पैन नहीं बन पाता है, आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दिए जाते हैं। तो ध्यानपूर्वक video को देखिएगा, सारी जानकारी सारी गाइडलाइन आपको बताएंगे बिल्कुल लेटेस्ट प्रोसेस के साथ, ताकि आपका जो pan card है आसानी से बन पाए। video अगर आपको पसंद आए तो इसे एक लाइक कर दीजिएगा और चाहते हैं आगे भी इस प्रकार की अपडेट आप तक मिलती रहे तो चैनल को आज ही सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि आने वाले सारी अपडेट की जानकारी आपको मिल पाएगी। हमने इससे पहले एक video ऑलरेडी बनाया है, जिनका उम्र 18 साल प्लस है वो कैसे pan card बनाएंगे, ऊपर आई बटन में या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो video मिलेगा, उससे देखकर आप बना सकते हैं। स्क्रीन पर चलते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आपको दिखाते हैं।
Minor Pan Card बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप में जो भी ब्राउजर है उसे ओपन करें। गूगल में टाइप करना है NSDL PAN card. जैसे ही आप इतना लिखते हैं आपके सामने ऑनलाइन पैन एप्लीकेशन NSDL का website मिलेगा, जिस पर आपको क्लिक करना है। Website पर जब आप आएंगे यहाँ पर दो ऑप्शन आपको मिलते हैं। पहला ऑप्शन मिलता है अप्लाई ऑनलाइन का और दूसरा मिलता है कंटिन्यू विथ एप्लीकेशन का। ये कंटिन्यू विथ एप्लीकेशन भी एक काफ़ी अच्छी ऑप्शन दी गई है, इसके बारे में हम आगे आपको समझाएंगे। आपको यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन वाले ऑप्शन पर ही टिक रहने देना है। आपको नीचे आना है, यहाँ पर एप्लीकेशन टाइप में आपको एक ऑप्शन फर्स्ट में ही मिलेगा न्यू पैन, जिस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर कैटेगरी बतानी है कि किस प्रकार का पैन आप बनाना चाहते हैं। किसी भी लोगों का pan card आप बनाते हैं तो वो इंडिविजुअल के थ्रू आता है। इसके अलावा अगर किसी को ट्रस्ट के लिए बनाना है, फार्म के लिए बनाना है तो आप इसे चुन सकते हैं। किसी भी व्यक्ति का बनाएंगे तो ध्यान रखेंगे इंडिविजुअल ही आपको रहने देना है। आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको टाइटल चुनना है। आपको घबराना नहीं है, ये जो टाइटल आप चुनेंगे आपके पैन पर प्रिंट होके नहीं आता है, ये सिर्फ आपसे पूछता है कि आप टाइटल बताएं। जैसे मान लीजिए अगर आप लड़का है तो यहाँ पर श्री चुन सकते हैं, अगर आप लड़की है तो यहाँ पर कुमारी चुनेंगे, अगर आपकी शादी नहीं हुई तो, अगर आपकी शादी हो चुकी है तो SMT आप चुन सकते हैं। तो ये ऑप्शन चुनना जरूरी है। अब यहाँ पर आपको बोला गया कि आप अपना लास्ट नेम बताइए। देखिए last name, first name, middle name में गड़बड़ी नहीं करना है। किसी का नाम अगर राम कुमार शर्मा है तो उनका लास्ट नेम शर्मा होगा, उनका मिडिल नेम हो जाएगा और फर्स्ट नेम उनका राम होगा। किसी का नाम सिर्फ राम कुमार है तो राम उनका फर्स्ट नेम होगा, लास्ट नेम उनका कुमार हो जाएगा। किसी का नाम एक अंक का ही है तो वो डायरेक्ट अपना एक अंक का ही नाम लिखेंगे, तो ये ध्यान रखिएगा। बाकी नीचे आएंगे, आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ होगा, यहाँ पर कैलेंडर मिलता है, इसके मदद से जो भी आपका साल होगा उससे आप चयन कर लीजिएगा, जो भी आपका डेट होगा उससे आपको चयन करना, जो भी मंथ होगा उससे आप चयन कर लेंगे।
आपका जो भी ईमेल आईडी होगा ईमेल आईडी को डालेंगे, साथ ही साथ मोबाइल नंबर को डालेंगे। ईमेल मोबाइल आप जरूर डालें, इससे बेनिफिट ये होता है कि pan card आपकी बन जाती है तो इसी ईमेल पर पैन की कॉपी आपको भेज दी जाती है, या भविष्य में कभी भी आपको pan card डाउनलोड भी करना होता तो उस समय ईमेल मोबाइल के जरिए आप उसे इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी नीचे आपको आना है, इस घोषणा वाले बॉक्स पर टिक करना है, कैप्चा कोड को डालना है, एक ऑप्शन सबमिट का मिलेगा जिस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक टोकन नंबर जनरेट हो जाता है। ये टोकन नंबर भी काफ़ी काम की चीज़ है, क्योंकि कभी भी मान लीजिए आपको फॉर्म को आधा अधूरा छोड़ना है तो आप कभी भी इस टोकन नंबर से आप लॉगिन कर कर अपना फॉर्म 30 दिनों के अंदर में आप भर सकते हैं। तो इससे आप नोट कर कर जरूर रखिएगा। एक ऑप्शन मिलेगा continue with PAN application form, जिस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखिए आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं। यहाँ पर अगर आप माइनर पैन बनाते हैं तो ये दो ऑप्शन आपका डिसेबल रहेगा, ये दो ऑप्शन काम नहीं करेगा। आपको लास्ट ऑप्शन जो मिलता है फॉरवर्ड एप्लीकेशन डॉक्यूमेंट फिजिकली, मतलब कि इसके लिए आपको फिजिकल तौर पर आपको डॉक्यूमेंट भेजने की ज़रूरत होगी, तो यही ऑप्शन आपका काम करेगा। इस ऑप्शन को ठीक रहने दीजिएगा। अब कहेंगे कि ऊपर में एक ऑप्शन हमें मिल रहा है सेव ड्राफ्ट का, इसका क्या मतलब है? तो देखिए इसका मतलब अभी हम आपको समझा देते हैं। जैसे ये फॉर्म हमने भरा है, यहाँ तक हमने भर चुका है। अब सिंपली हम यहाँ से सेव ड्राफ्ट पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो मेरा फॉर्म यहाँ तक सेव रहेगा। अब अगर आपको कोई काम पड़ गया, आपको अभी फॉर्म नहीं भरना है, आप सिंपली यहाँ से क्या करेंगे, लॉग आउट करेंगे और दोबारा से फॉर्म भरने के लिए आपको यहाँ पर जो ऑप्शन हमने बताया कंटिन्यू विथ एप्लीकेशन का मिलता है, इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो वही अपना टोकन नंबर, अपना email ID, date of birth, captcha को डालेंगे और सबमिट वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप सबमिट करेंगे लोडिंग लेगा और देखेंगे आपका फॉर्म आपने जहां तक छोड़ा था वहीं पर आपको रिडायरेक्ट करता है। तो ये काम है ये टोकन नंबर का, और यहाँ पर सेव ड्राफ्ट का जो ऑप्शन है ये काम इस प्रकार करता है। जहाँ पर भी आप सेव कर देंगे आपका फॉर्म वहाँ तक सेव रखेगा। 30 दिनों में आप कभी भी लॉगिन कर कर फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। अब आपको सिंपली नीचे आना है। यहाँ पर आपको बोला गया है कि आपको फिजिकल pan card चाहिए, तो अगर चाहिए तो यहाँ पर एस करेंगे तो इसके लिए एप्लीकेशन फ़ी आपको बताएगा कि कितने रुपया आपको देने पड़ेंगे। अगर मान लीजिए आपको ये नहीं चाहिए तो यहाँ पर इसके लिए बताया गया है कि इसके लिए नो फी बताया गया है, लेकिन अगर आपको pan card की कॉपी चाहिए तो आप यहाँ पर इस ही रहने दीजिएगा। नीचे आपको आना है, यहाँ पर आपका आधार का जो भी लास्ट चार डिजिट होगा उससे आप यहाँ पर फिल करेंगे। आधार पर आपका जो नाम होगा आप यहाँ पर आपको फिल करना है। मान लीजिए किसी का अभी आधार कार्ड नहीं बना है तो वो अपना बी I D number जो होता है वो भी आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। बाकी आपका जो भी डिटेल है जो अपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त डाला था वो सभी डिटेल आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको अपना जेंडर बताना है, आप मेल है या फीमेल है, लड़का है या लड़की है, उससे चयन करेंगे।
यहाँ पर बोला गया है कि क्या आपका कोई अन्य नाम भी है, तो है तो आप यहाँ पर एस करेंगे तो बताएंगे कि अन्य नाम क्या है। अगर नहीं है तो सिंपली यहाँ पर नो वाले विकल्प पर ही आपको क्लिक रहने देना है। अब यहाँ पर पूछा गया है कि आप चाहते हैं सिंगल अपने मदर का नाम देकर आप pan card को बनाना, तो आप यहाँ पर एस करेंगे तो फादर वाला डिटेल देखेंगे आपका बंद हो जाएगा। यहाँ पर आप नो ही रहने दीजिएगा। आप चाहते हैं माता का नाम आपके pan card पर जो मेन रूप में आए तब आप यहाँ पर एस करें, अन्यथा नो पे क्लिक रहने दीजिएगा। जो भी आपके पिताजी का नाम होगा यहाँ पर उनका लास्ट नेम, उनका फर्स्ट नेम और मिडिल नेम है तो मिडिल नेम आपको डालना है। जैसे मान लीजिए आपके पिताजी का नाम राम कुमार है तो कुमार उनका लास्ट नेम होगा और फर्स्ट नेम राम होगा। इस अनुसार आप देख लीजिएगा, जिस भी अनुसार आपके पेरेंट का नाम है उससे अकॉर्डिंग आप डालेंगे। ऑप्शनल में है माता जी का नाम आप चाहे तो यहाँ पर डाल सकते हैं, उनका भी last name, first name, middle name है। अब यहाँ पर पूछा गया कि पैन पर आप किनका नाम प्रिंट करवाना चाहते हैं, फादर का या मदर का, जिनका भी चाहते हैं आप उनको टिक करिएगा। जनरली फादर का ही रहता है तो फादर पर ही टिक रहने दीजिएगा। नेक्स्ट वाले विकल्प पर क्लिक करना है। फिर आपको अगले पेज पे रिडायरेक्ट करेगा। आप यहाँ से इसको सेव ड्राफ्ट पर क्लिक कर दीजिएगा। फॉर्म आपका यहाँ तक सेव रहेगा, बाद में आप जब लॉगिन करेंगे तो फिर यहीं से खुलेगा। अब यहाँ पर आपको इनकम का स्रोत पूछा गया, सोर्स ऑफ इनकम, तो अगर आपका इनकम है तो बताएं, अन्यथा यहाँ पर नो इनकम वाला ऑप्शन है उससे आपको चयन करना है। नीचे आपको आना है, यहाँ पर बताया गया कि एड्रेस ऑफ कम्युनिकेशन, तो इसमें आपको एक ऑप्शन मिलता है रेसिडेंट्स का, जिसको आपको टिक करना है और जो भी आपका रेसिडेंट्स वाला एड्रेस है जो आपके आधार कार्ड पे जिस अकॉर्डिंग है आप बताएंगे। जैसे आपका डोर रूम या जो भी आपका ब्लॉक नंबर है बताएंगे। अगर आपका वार्ड नंबर है तो आप यहाँ पर वार्ड नंबर लिख सकते हैं। जो भी आपका विलेज होगा, पोस्ट ऑफिस होगा, आपका जो भी यहाँ पर सब डिवीजन होगा वो बताएंगे, डिस्ट्रिक्ट बताएंगे, आपका जो भी कंट्री है आप यहाँ पर सिंपली लिखेंगे। जैसे इंडिया है आप इंडिया लिखेंगे तो इंडिया आपको आ जाएगा। उसके बाद नीचे आएंगे, जो भी आपका स्टेट होगा स्टेट की जानकारी देंगे, साथ ही साथ पिन कोड डालेंगे और यहाँ पर जी पिन नहीं आप पर लागू होता है या नहीं पता है इसे आप ऐसे ही छोड़ देंगे। ऑफिस एड्रेस आपको भरने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऊपर में जो आप ठीक करेंगे वो एड्रेस आपको फिल करनी होगी। नीचे आपको आना है, यहाँ पर टेलीफोन एंड ईमेल का डिटेल पूछी गई है, तो यहाँ पर जो भी आपका टेलीफोन नंबर है, जैसे मान लीजिए नाइन वन इंडिया का है तो आपको यहाँ पर नाइन वन जैसे ही लिखेंगे इंडिया का आ जाएगा। उसके बाद ईमेल आईडी देखने को मिलता है, यहाँ पर आपको बताना है। अब यहाँ पर आपका रिप्रेजेंटेटिव यानी जो भी आपके अभिभावक है जिनका भी आप यहाँ पर डिटेल देना चाहते हैं, क्योंकि Minor Pan Card बनता है तो उसमें किसी न किसी लोगों का एक गवाह बनाना होता है। वो आपके पेरेंट हो सकते हैं, माता पिता हो सकते हैं या आपके घर में जो भी गार्जियन है उनको आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर आपको एस करना है क्योंकि माइनर में ये बनाना ही होगा। जिनको भी आप बना रहे हैं उनका टाइटल क्या है, आप यहाँ से टाइटल उनका चयन करेंगे, उनका last name, first name, middle name जो होगा आप यहाँ पर फिल करेंगे। उनका जो भी एड्रेस होगा आप एड्रेस बताएंगे, village, post office, sub division, district, country. उसके अलावा नीचे आएंगे, उनका जो भी स्टेट होगा, पिन कोड होगा, ये बताएंगे। उसके बाद एक ऑप्शन मिलेगा नेक्स्ट का, जिस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको एओसी कोड की डिटेल भरनी होती है। ये जनरली आपका फिलअप रहता है। अगर मान लीजिए आपका नहीं फिलअप है तो आप यहाँ पर सिंपली एक ऑप्शन मिलता है सिटीजन का, इंडियन सिटीजन का, उसको चयन करेंगे। आपका जो स्टेट होगा आप अपने स्टेट को चयन करेंगे, जो भी आपकी डिस्ट्रिक्ट होगी उसको आप यहाँ से चयन करेंगे और जो भी आपका एरिया नेम होगा वो आप यहाँ पर लिखेंगे, आपको उसकी जानकारी देखने को मिलता है। उसके बाद सिंपली आपको नेक्स्ट वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट डिटेल डालनी होगी। डॉक्यूमेंट डिटेल जिनका भी माइनर व्यक्ति है, जिनका आप pan card बना रहे हैं, उनका आपको देना है, जिसमें सबसे पहले प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में आप क्या देना चाहते हैं। तो देखिए उनके पास अगर इसमें से कोई भी डॉक्यूमेंट है आप दे सकते हैं। मान लीजिए उनके पास आधार कार्ड है तो यहाँ पर सिंपली आप आधार लिखेंगे तो आधार कार्ड आपको आ जाएगा, इसको आप दे सकते हैं। एड्रेस प्रूफ के लिए आपको एक डॉक्यूमेंट देनी होगी, इसमें भी आप इनमें से कोई है तो दे सकते हैं, अन्यथा आप चाहते हैं आधार कार्ड देना तो इसमें भी आधार आप डबल ए लिखेंगे तो आधार का ऑप्शन आ जाएगा। और बर्थ प्रूफ के लिए आप क्या देना चाहते हैं वो आप यहाँ से चुनेंगे। देखिए अगर मान लीजिए उनके आधार कार्ड पे डेट ऑफ बर्थ गलत है, इनमें से अन्य कोई डॉक्यूमेंट है उसमें सही है, तो अन्य डॉक्यूमेंट को आप दे सकते हैं, जैसे बर्थ सर्टिफिकेट हो सकता है या अन्य कोई सर्टिफिकेट है तो वो भी आप लगा सकते हैं। अन्यथा आप आधार कार्ड को ही देना चाहते हैं तो इसमें भी आप आधार कार्ड को चुनेंगे तो ये आपका हो जाएगा। यहाँ पर डिक्लेरेशन में जिनको भी आपने इनका गवाह बनाया था, एक प्रकार से इनका जो भी अभिभावक होंगे उनका नाम यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा रिप्रेजेंटेटिव का, जिसको आपको चयन कर देना है। नीचे आपको आना है, यहाँ पर आपको पैलेस का नाम लिखना है, जहाँ से भी आप फॉर्म को फिल कर पा रहे होंगे। जैसे अगर मान लीजिए आप ग्रामीण क्षेत्र से है तो आप अपना विलेज का भी नाम लिख दीजिए या अपना सिटी का भी नाम लिख सकते हैं। आपको डेट मिलेगा और सबमिट वाले विकल्प पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे, इस प्रकार जो आपका एप्लीकेशन है वो यहाँ तक सबमिट होता है। अब यहाँ पर कुछ डिटेल डालनी होगी, जैसे इनका जो भी आधार का शुरू का आठ डिजिट होगा आपको वो यहाँ पर फिल करनी है। नीचे में इनका जो भी जानकारी आपने फिल किया होगा वो पूरी जानकारी आपको एक बार देखने को मिलता है। पूरी जानकारी को आप अच्छे से मिलान करें, कोई डिटेल अगर गलत है तो आप उससे एडिट और सुधार भी कर सकते हैं। पूरी डिटेल देखने के बाद आपको नीचे आना है, एडिट करना तो एडिट करिए, अन्यथा एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है प्रोसीड का, जिस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको रिडायरेक्ट करेगा पेमेंट वाले गेटवे पे। पेमेंट करने का आपको दो ऑप्शन मिलते हैं। एक ऑप्शन आपको मिलते हैं कि पेटीएम के थ्रू ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, दूसरा ऑप्शन मिलता है कि आप चाहे तो बिल डेस्क के माध्यम से भी पेमेंट कर सकते हैं। तो कोई भी एक ऑप्शन को चुनना है, आपको सिंपली नीचे आना है। पेमेंट आपको बताया जा रहा है कि इतने रुपये, एक सौ सात रुपये टोटल करनी है, इनके टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करनी है। एक ऑप्शन मिलता है प्रोसीड टू पेमेंट का, जिस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक बार फिर से पेमेंट के लिए कंफर्मेशन पेज आता है, इसको आपको पे कंफर्म वाले विकल्प पर क्लिक करना है। थोड़ा सा वेट करेंगे, आपके सामने इतने सारे ऑप्शन है। आप जिस भी माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं, जैसे credit card, debit card, QR code, उससे आप चयन करेंगे। जैसे क्यूआर कोड से हमें करना है तो क्यूआर कोड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको क्यूआर कोड के लिए भीम यूपीआई को सेलेक्ट करना है। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है पेमेंट का, जिस पर क्लिक करेंगे क्यूआर कोड आ गया है। आप अपने मोबाइल से स्कैन करेंगे किसी भी यूपीआई से और इतना का पेमेंट आपको करना है। पेमेंट पूरा होने के बाद आपको पेमेंट रिसिप्ट मिलेंगे, जिसमें आपके ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल रहेगी, बाकी की डिटेल मिलेगी। आपको नीचे स्क्रॉल करना है। जैसे ही आप ऑथेंटिकेट पे क्लिक करेंगे, लोडिंग लेगा, आपका सभी डिटेल वेरीफाई होगा। उसके बाद एक ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा जनरेट एंड प्रिंट का विकल्प, जिस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक पीडीएफ डाउनलोड होगा। तो पासवर्ड क्या डालेंगे, मान लीजिए किसी का डेट ऑफ बर्थ 5 जून 2010 है तो उनको पासवर्ड के रूप में zero five zero six two zero one zero आपको फिल करनी होगी। अब आपके सामने ये पीडीएफ डाउनलोड होकर आएगा। पीडीएफ देखेंगे दो पेजों का होगा। इसको आप अब इस फॉर्म को डाउनलोड करने के लिए आपको एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है डाउनलोड पीडीएफ का, इस पर क्लिक कर कर इसे डाउनलोड करेंगे और इस फॉर्म में ही आपको एक एक्नॉलेजमेंट नंबर आपको मिल जाएगा। इस नंबर को नोट कर कर आप रख लेंगे। इसके मदद से ही आप इसकी आवेदन की स्थिति जो है ट्रैक कर सकते हैं। अब यहाँ पर जिनके भी नाम से आपने pan card apply किया है माइनर का, उनका फोटो आपको यहाँ पर आपको चिपकाने की जरूरत है। अब यहाँ पर सिग्नेचर करना होगा। जैसे सिग्नेचर कैसे करना, मान लीजिए ये फोटो आपका है तो सिग्नेचर आप यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं, ऐसे आप लिख सकते हैं या ऐसे भी कर सकते हैं। इस साइड से आप लिख कर और इधर भी आने देंगे, मतलब आधा फोटो पे होना चाहिए, आधा आपका इधर भी होना चाहिए और आपके फेस पर आपकी जो साइन है वो नहीं होना चाहिए। अब साइन माइनर को नहीं करना है, साइन जो रिप्रेजेंटेटिव बने हैं, जो उनके अभिभावक है, साइन उनका करना है। फोटो सिर्फ माइनर कैंडिडेट का सटेगा, लेकिन सिग्नेचर जिनको भी आपने रिप्रेजेंटेटिव बनाया है, उनका जो भी पेरेंट होंगे उनका सिग्नेचर यहाँ पर करना है। एक सिग्नेचर आपको इस बॉक्स में करना है, इस बॉक्स से आपको बाहर नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर भी फोटो उनका चिपकाना है जिनका आप pan card बना रहे हैं उनका। एक सिग्नेचर आपको नीचे में यहाँ पर करवानी होगी जो आपके अभिभावक होंगे उनका, क्योंकि माइनर पैन जब बनकर आपका आएगा उसमें देखेंगे आपका सिग्नेचर नहीं रहेगा, आपके जो अभिभावक होंगे उनका सिग्नेचर रहेगा। बाद में जब आपका एज 80 प्लस जब हो जाएगा तो इस pan card को अपडेट आप जब करेंगे फिर आपका जो है सिग्नेचर इस पैन पर देखने को मिलेगा। अब इस फॉर्म को फिल करने के बाद आपको इसे भेजना भी पड़ता है। भेजने के लिए आपको ये एड्रेस दिए गए हैं, income tax PAN service unit का ये पूरा एड्रेस है। इसको आपको एक लिफाफा लेना है जिसमें आपको एक साइड फ्रॉम और एक साइड टू लिखना है। फ्रॉम वाले में आपको अपना नाम, अपना address, mobile number, state, pin code को डाल देना है। टू में जहां आपको भेजना है, जो कि एड्रेस अभी हमने आपको दिखाया, ये इनका एड्रेस है, ये एड्रेस पर आप इनको भेज सकते हैं। उस एड्रेस को आप यहाँ पर लिख देंगे। साथ ही साथ यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट नंबर जो आपको मिला होगा, जो आपने ऑनलाइन किया होगा उसके प्रिंट आउट पर ही देखेंगे तो नीचे में इसकी जानकारी आपको देखने को मिलता है एक्नॉलेजमेंट नंबर का। ये नंबर भी आप वहाँ पर लिख दीजिएगा और इस लिफाफा में आपको जो फॉर्म अभी आपने जो फोटो चिपकाया है, सिग्नेचर करवाया है, वो फॉर्म आप उसको डालिएगा, अपना आधार कार्ड डालिएगा। आप अपने अभिभावक का जिनको भी आपने रिप्रेजेंटेटिव के रूप में डाला है उनका भी आधार कार्ड इसमें अटैच कर देना है। आपको इसको भेज देना होगा। ध्यान रखिएगा, अप्लाई करने के 15 दिनों के अंदर में आप इसे भेज दीजिएगा ताकि आपका पैन जल्द से जल्द उनके द्वारा अप्रूव कर दिया जाए। आप इसे भेज दो तरीकों से सकते हैं। आप चाहे तो अपने किसी भी नज़दीकी पोस्ट ऑफिस में जाएंगे, वहां पर स्पीड पोस्ट कर सकते हैं, उसमें थोड़ा सा चार्ज आपको 30 से 40 रुपये से भी अधिक आपको ले सकता है। और आप चाहे तो नॉर्मल पोस्ट के माध्यम से भी इसे आप भेज सकते हैं। जो भी माध्यम आपको सही लगे उस माध्यम से इसे ज़रूर आप भेज दीजिएगा। या इनका ऑफिस हर जिला में भी होता है, आप इनके भी डिटेल देख सकते हैं, वहाँ भी इसे जमा कर सकते हैं। इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा पैन सेंटर का, जिस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सर्च करने का दो ऑप्शन मिलता है, आप चाहे तो पिन कोड से कर सकते हैं या आप चाहे तो स्टेट सिटी के माध्यम से भी कर सकते हैं। सिंपली आप अपना यहाँ से स्टेट चुनेंगे, जो भी आपकी डिस्ट्रिक्ट होगी उससे चयन करेंगे और यहाँ पर आपको पिन कोड को डालना है, कैप्चा कोड को डालना है, सर्च वाले विकल्प पर क्लिक करना है। आपके ज़िले में जितने भी पैन सेंटर चल रहे होंगे उनका एड्रेस आपको देखने को मिलेगा, उनका कॉन्टैक्ट का जो नाम है और मोबाइल नंबर भी आपको, टेलीफोन नंबर आपको देखने को मिलेगा। आप यहां पर भी जाकर अपने जो फॉर्म है उसे जमा कर सकते हैं या आप स्पीड पोस्ट के माध्यम से भी इसे भेज सकते हैं। अब इसका एप्लीकेशन का स्टेटस देखने के लिए गूगल में आपको लिखना है N S D L PAN status. आपके सामने एक Website मिलेगा ट्रैक सर्च पैन का, जिस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको पैन न्यू रिक्वेस्ट वाले ऑप्शन को चुनना है और जो भी आपको एक्नॉलेजमेंट नंबर मिला है उससे फिल करेंगे, कैप्चा कोड को डालेंगे, सबमिट वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। इस प्रकार आपका स्टेटस यहाँ पर दिखा देगा। Pan card apply करने के बाद 5 से 7 दिनों में ही आपके जो ईमेल आईडी होते हैं उस पर इसका ई फॉर्मेट यानी पीडीएफ फॉर्मेट आपको भेज दिए जाते हैं।
दोस्तों अभी आपने देखा, हमने आपको पूरी जानकारी बताया कि माइनर लोगों का pan card आप कैसे बना सकते हैं। Pan card बनाने में अगर आपको कहीं भी कोई परेशानी हो रही है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं। अगर आपने video को ध्यानपूर्वक देखा होगा तो कहीं भी आपको किसी भी प्रकार की समस्या नहीं मिली होगी। फिर भी कोई डाउट बच जाता है आप कॉमेंट करेंगे और जैसे ही आप डॉक्यूमेंट सेंड कर देते हैं आपकी वहाँ से pan card को अप्रूवल कर दी जाती है, तो आपका इसका ई कॉपी आपके ईमेल पर चला जाता है और pan card आपको 15 से 1 महीने के अंदर में आपके पते पर भी भेज दिए जाते हैं। बाकी आपका एज जब 18 साल होता है तो उससे आप अपडेट कर कर अपना मेजर pan card बना सकते हैं, जिसमें आपकी फ़ोटो और आपके सिग्नेचर होती है। वो video अगर आप देखना चाहते हैं यहाँ पर मिल रहा होगा, उसे देखकर आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं। Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।